Hello friends, welcome to my channel in ourgardeningeexperience में। फ्रेंड्स, सकुलेंट की जो कंडीशन है, हम नर्सरी से बहुत सारे सकुलेंट लाते हैं और उसके लिए सब कंडीशन जो होती है वो उसे प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि शेड में रखना, कम से कम पानी इसके लिए, वाटरिंग इसके लिए देना, आठ दिन में एक बार या पंद्रह दिनों में एक बार, और उसके साथ ही उसकी समर केयर करना और बारिश में इसे बिल्कुल नहीं रखना। और ये हमें बातें अभी तक पता चली है, जो भी मेरे गार्डनर फ्रेंड है तो उन्हें मालूम है कि सकुलेंट की कंडीशन क्या होती है, जिसके वजह से हम इसे अपने गार्डन में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक बचा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी ग्रोथ कर सकते हैं और प्रोपोगेट भी कर सकते हैं। तो एक सकुलेंट है, ये हमारे पास दो सालों से है, ये है Aeonium Canarince। बिल्कुल आपको इसकी एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत नहीं है, ये फुल बारिश में चलता है, फुल समर में बहुत अच्छे से रहता है हमारे पास सेमी शेड प्रोवाइड करने पे। और उसके साथ इसका विंटर में आप देखिए खूबसूरती, मैंने इसके बारे में एक वीडियो, उम, लास्ट ईयर में अपलोड किया था कि विंटर में इसके जो पेटल्स के बॉर्डर होते हैं रेड बन जाते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत सा एक फ्लावर जैसा लुक देता है। बहुत सारे ये सकुलेंट तैयार किए हैं हमने और बस एक ही सकुलेंट लेके आए थे Aeonium Canarince का, और ये बस वन फिफ्टी का था। और आप ये देख रहे हैं इसकी जो लीव्स है ये बहुत ही पास-पास है, इसलिए ये फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर देता है। लेकिन जब हमने इसे परचेस किया था, मैंने स्पेशली इसे परचेस करके लाई थी, तो एक लीव और बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे दूसरा लीव्स, ऐसा इसका हालत था और हमें मालूम नहीं था कि इसका केयर कैसे करनी है। लेकिन एक बार हमने इसे धूप में रखा तो मुझे पता चला कि ये जो सकुलेंट है इसे पूरी धूप चाहिए, पूरी डायरेक्ट सनलाइट चाहिए। डायरेक्ट सनलाइट मिलने पे ही इसके लीव्स का स्ट्रक्चर जो है ये फ्लावर लाइक बन जाता है। अगर आप इसे सेमी शेड प्रोवाइड करेंगे तो इसकी जो स्टेम है वो ज़्यादा रहेगी और ये लीव्स का स्ट्रक्चर जो है तो ये बहुत ही दूर दूर था और ये जो प्लांट है वो अट्रैक्टिव नहीं लग रहा था। ये लास्ट ईयर का प्लांट है, लास्ट ईयर इसे तैयार किया था और बहुत सारे पप अब निकाल रहा है स्टेम से ही, नीचे से भी ये बहुत सारे पप निकालता है। आप एक प्लांट से एक साल में दस से पंद्रह प्लांट नए बना सकते हैं।
उससे भी ज़्यादा बना सकते हैं। और ये लीव्स से भी प्रोपोगेट हो जाता है बहुत जल्दी से। आपने बहुत सारे सकुलेंट देखे होंगे, बहुत धीरे धीरे ग्रोथ करते हैं, लेकिन ये बहुत ही फास्ट ग्रो करता है। और बारिश के सीज़न में तो बहुत ही जल्दी जल्दी ये ग्रो करता है। ये आपने देखा होगा ओपन स्पेस में रखा है, इसका कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता है। डायरेक्टली बारिश में रखने से, डायरेक्टली धूप में रखने से। बहुत सारे हमने यहाँ पे देखिए कितने सारे कटिंग से सकुलेंट्स तैयार किए हैं, कितने सारे पप यहाँ पे बने हुए हैं। बस छोटा सा ही मैंने मेरे मम्मी को पप दिया था दो साल पहले, तो उससे कितने सारे पप तैयार हो गए हैं, कितने सारे प्लांट्स तैयार हो गए हैं। और एक बात बता दूँ, ये ऐसे ही चार प्लांट मेरे मम्मी ने सोल्ड किए हैं। तो तब से मेरे मम्मी ने बहुत सारे प्लांट इसके तैयार करके रखे हैं, क्योंकि अभी इनका रेट तो सभी को मालूम है कि कितना होता है, डेढ़ सौ, दो सौ या टू फिफ्टी तक भी ये जाते हैं। और इनका अगर हम सही से केयर करें तो बहुत सारे प्लांट भी बना सकते हैं। बहुत सारी इसकी केयर ना करने पर भी ये अच्छे से हमारे गार्डन में मेंटेन रहता है। तो इसके भी टाइप होते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पास Aeonium Canarince टाइप का सकुलेंट हो तो इसे आप डायरेक्टली सनलाइट में, डायरेक्टली बारिश में आप इसे रख सकते हैं। विंटर में तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। तो आप भी इसे परचेस कर सकते हैं नर्सरी से और बहुत सारे प्लांट्स इसके बना सकते हैं। देखिए हमारे गार्डन की शोभा जो है सकुलेंट बहुत अच्छे से बढ़ाते हैं और हमें भी बहुत अच्छा लगता है इनको मेंटेन करके। हमारे गार्डन में सकुलेंट है और बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं, हमें बहुत खुशी देते हैं। सकुलेंट भी दिखते बहुत खूबसूरत है। तो आज का जो ये वीडियो है इस प्लांट के बारे में आपको कैसे लगा ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो thank you for watching friends, bye bye and happy gardening. और एक बात फ्रेंड्स, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को।